जोतिश शास्त्र में बुध को ग्रहों का राजकुमार कहा जाता है। बुध धन, व्यापार, तर्क, संबाद, बुध्धी के कारक माने जाते हैं। बुध जब भी राशी परिवर्तन करते हैं या अपनी स्थिती में बदलाव करते हैं तो इसका प्रभाव लोगों की आर्थिक स्थिती, करियर, बुध्ध मत्ता, बानी पर पड़ता है। वहीं हाल ही में बुध गोचर करके सिह राशी में प्रवेश कर गए हैं। बुध का सूर्य की राशी सिह में गोचर करने से कुछ राशी वालों को काफी लाप मिलने वाला है। बुध 1 अक्टूबर 2023 तक सिह राशी में ही रहेंगे। इस दौरान बुध अस्थ और उदित भी होंगे। आए जानते हैं कि बुध की स्थिती में बदलाव से किन राशी वालों को काफी लाप मिलने वाला है। नमस्कार दोस्तों धर्मवाणी यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आप भी हमारे चैनल पे नए हैं तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। नमबर एक मेश राशी मेश राशी वालों के लिए बुध का गोचर काफी शुब साबित होने वाला है। इस राशी वालों के साहस पराक्रम में व्रिध्धी होगी। धन लाभ के संकेट मिल रही हैं और आर्थिक शेत्र में मजबूती बढ़ेगी। वानी में मधुर्ता आएगी और किये कार्य के अच्छे परिणाम दिखाए देंगे। भाई भन का साथ मिलेगा। संतान सुख की प्राप्ती हो सकती हैं। नमबर दो वरिशब राशी। बुध्गोचर वरिशब राशी वालों के लिए बहुत लाभकारी होगा। इन राशी वालों के जीवन में भातिक सुखों की व्रिध्धी होगी। धन की प्राप्ति हो सकती है, रुके हुए काम पूरे होंगे, व्यापार या काम के लिए यात्रा पर जा सकते हैं, आपकी आय में बढ़ोतरी होगी, पैत्रिक संपत्ती मिल सकती है, करियर में उन्नती मिलेगी, कर्स चुकाने में काम्याब रहेंगे. नमबर तीन तुला राशी, बुध्ग्रह का राशी परिवर्तन तुला राशी के जातकों के लिए वर्दान साबित हो सकता है, इस समय आपको भाग्य का पूरा साथ मिलेगा, जमकर धन लाब हो सकता है, मान सम्मान मिलेगा, नौकरी में पदोननती और बहतर इंक्रिमेंट के योग बन रहे हैं, सैलरी में बढ़ोतरी मिलने के प्रबल योग बन रहे हैं, व्यापार में भी लाब होगा, तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, उम्मीद करते हैं, हमारा द्वारा दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी, विडियो पसंद आई हो तो विडियो क को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद.